Dosto Aaj ke iss video me ham उन क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करेंगे जो ICAR के एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं और सभी एग्रीकल्चर एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हमारी बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है, तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, जिससे आपको आगे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे। और दोस्तों यदि आप हमारे WhatsApp Group ज्वाइन करना चाहते हो तो दोस्तों लिंक डिस्क्रिप्शन में है, वहाँ जाकर आप ज्वाइन कर सकते हो।
तो दोस्तों पहला क्वेश्चन है सेरीकल्चर उत्पादन प्रणाली में क्या होता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है मधुमक्खी पालन, सेकंड है रेशम कीट पालन, थर्ड है कंपोस्ट हेतु केचुए पालन और फोर्थ है मछली पालन। तो इसका आंसर है सेकंड रेशम कीट पालन। सेरीकल्चर में रेशम कीट का उत्पादन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ICAR NDRI कहाँ स्थित है? तो फर्स्ट ऑप्शन है हिसार, सेकंड है करनाल, थर्ड है इज्जतनगर, फोर्थ है आनंद। तो इसका आंसर है करनाल। ICAR NDRI Karnal में स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा बायोगैस का एक प्रमुख घटक है? तो फर्स्ट ऑप्शन है एनब्यूटेन, सेकंड है एनप्रोपेन, थर्ड है एसिटिलीन, फोर्थ है मीथेन। तो इसका आंसर है मीथेन। बायोगैस का प्रमुख घटक मीथेन है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा धान्य नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन है गेहूं, सेकंड है चावल, थर्ड है चना, फोर्थ है मक्का। तो इसका आंसर है चना। इनमें से मतलब धान्य कौन सा नहीं है? चना धान्य नहीं है और बाकी सब धान्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हवा के वेग के माप के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला उपकरण कौन सा है? तो फर्स्ट ऑप्शन है एनीमोमीटर, सेकंड है विंड वेन, थर्ड है साइक्रोमीटर, फोर्थ है इलेक्ट्रोमीटर। तो इसका आंसर है एनीमोमीटर। हवा के वेग को एनीमोमीटर से मापा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है little leaf disease of brinjal is caused by, यानी कि जो बैंगन में लिटिल लीफ होता है वह किसकी वजह से होता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है वायरस, सेकंड है माइकोप्लाज्मा, थर्ड है नेमेटोड, फोर्थ है बैक्टीरिया। तो इसका आंसर है माइकोप्लाज्मा। बैंगन में लिटिल लीफ माइकोप्लाज्मा से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है उपयुक्त स्थिति में भारत में प्रयुक्त फास्फेटिक उर्वरकों की दक्षता कितनी प्रतिशत है? तो फर्स्ट ऑप्शन है दस से पंद्रह परसेंट, सेकंड है पंद्रह से बीस परसेंट, थर्ड है बीस से पच्चीस परसेंट और फोर्थ है पच्चीस से तीस परसेंट। तो इसका आंसर है सेकंड पंद्रह से बीस परसेंट। नेक्स्ट क्वेश्चन है ड्रिप सिंचाई प्रणाली की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो फर्स्ट ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, सेकंड है यूएसए, थर्ड है भारत, फोर्थ है इसराइल। तो इसका आंसर है फोर्थ इसराइल। इसराइल से ड्रिप सिंचाई प्रणाली की शुरुआत हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है बीज को किस वनस्पति रूप से परिभाषित किया गया है? तो फर्स्ट ऑप्शन है परिपक्व अंडाशय, सेकंड है परिपक्व बीजांड, थर्ड है परिपक्व एंडोस्पर्म, फोर्थ है परिपक्व भ्रूण। तो इसका आंसर है सेकंड परिपक्व बीजांड। बीज को परिपक्व बीजांड के रूप में भी परिभाषित किया गया है। नेक्स्ट ऑप्शन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है सॉरी, निम्न में से कौन सी बकरी की नस्ल नहीं है? तो फर्स्ट ऑप्शन है जमुनापरी, सेकंड है बारबरी, थर्ड है सिरोही और फोर्थ है नेल्लोर। तो इसमें से जो बकरी की नस्लें नहीं है वह है नेल्लोर और बाकी सब बकरी की नस्लें हैं, क्योंकि नेल्लोर भेड़ की नस्ल है। नेक्स्ट क्वेश्चन है भारत में नाइट्रोजन के स्रोत के रूप में प्रयुक्त प्रमुख उर्वरक कौन सा है? तो फर्स्ट है पोटेशियम नाइट्रेट, सेकंड है यूरिया, थर्ड है जिप्सम, फोर्थ है सिंगल सुपर फास्फेट। तो इसका आंसर है यूरिया। यूरिया सबसे ज़्यादा नाइट्रोजन के रूप में भारत में इस्तेमाल किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है मुर्गी के अंडे देने की अवधि में प्रकाश की अवधि कितने से कम नहीं होनी चाहिए? तो फर्स्ट ऑप्शन है सत्रह घंटे, सेकंड ऑप्शन है पंद्रह घंटे, थर्ड ऑप्शन है तेरह घंटे और फोर्थ ऑप्शन है दस घंटे। तो इसका आंसर है दस घंटे। दस घंटे से कम की प्रकाश अवधि नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है अल्फांजो किसकी लोकप्रिय किस्म है? तो फर्स्ट ऑप्शन है अमरूद, सेकंड है सेब, थर्ड है आम, फोर्थ है अंगूर। तो इसका आंसर है थर्ड आम। अल्फांजो आम की लोकप्रिय किस्म है। नेक्स्ट क्वेश्चन है I F S किसको संदर्भित करता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है इंडियन फार्म मैनेजमेंट, सेकंड है इंडियन फील्ड सिस्टम, थर्ड है इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम और फोर्थ इंटीग्रेटेड फील्ड सर्वे। तो इसका आंसर है थर्ड इंटीग्रेटेड फार्मिंग सिस्टम को I F S प्रदर्शित करता है या I F S की full form integrated farming system है। नेक्स्ट क्वेश्चन है growing of vegetable in designated house to meet the household requirement is known as. तो फर्स्ट ऑप्शन है ट्रक गार्डन, सेकंड है किचन गार्डन, थर्ड है मार्केट गार्डन, फोर्थ है फ्लोटिंग गार्डन। तो इसका आंसर है second kitchen garden. Next question है निम्न में से कौन सा फल जेली बनाने के लिए उपयुक्त है? तो फर्स्ट है अमरूद, सेकंड है आम, थर्ड है केला और फोर्थ है नींबू अंश। तो इसका आंसर है अमरूद। अमरूद से को जेली बनाने के लिए उपयुक्त माना जाता है, उपयुक्त है इसलिए माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है निम्न में से कौन सा विशिष्ट लक्षण पशु कोशिका में अनुपस्थित होता है? जो एनिमल में है, एनिमल में कौन सा कोशिका है, कौन सी सेल है जो अनुपस्थित रहती है? तो फर्स्ट ऑप्शन है माइटोकॉन्ड्रिया, सेकंड है पेरोक्सिसोम, थर्ड है न्यूक्लियस और फोर्थ है क्लोरोप्लास्ट। तो इसका आंसर है क्लोरोप्लास्ट, क्योंकि क्लोरोप्लास्ट पशु कोशिका यानी एनिमल सेल में नहीं पाया जाता है, यह प्लांट सेल में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है पहाड़ी क्षेत्रों में कौन सी रोपण प्रणाली अपनाई जाती है? तो फर्स्ट है विकर्ण प्रणाली, सेकंड है त्रिकोणीय प्रणाली और थर्ड है षटकोणीय प्रणाली और फोर्थ है कंटूर प्रणाली। तो जो पहाड़ी क्षेत्र होते हैं वहाँ पर कंटूर प्रणाली अपनाई जाती है, जो सीढ़ीदार होती है उसे कंटूर प्रणाली भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है रानीखेत बीमारी किस में आम है? तो फर्स्ट है कुक्कुट, सेकंड है सुअर, थर्ड है गोवंश, फोर्थ है बोड़ भेड़। तो रानीखेत बीमारी वह कुक्कुट में आम है, यानी कि मुर्गियों में आम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है प्रोटीन संश्लेषण कहाँ होता है? तो फर्स्ट है राइबोसोम, सेकंड है क्लोरोप्लास्ट, थर्ड है माइटोकॉन्ड्रिया और फोर्थ है न्यूक्लियस। तो जो प्रोटीन संश्लेषण है वह राइबोसोम में होता है, तो इसका आंसर राइबोसोम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है किस वैज्ञानिक ने स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज की? तो फर्स्ट क्वेश्चन है अलेक्जेंडर फ्लेमिंग, सेकंड है सेलमन वॉकमैन, थर्ड है लुइस पास्चर, फोर्थ है सिडनी ब्रेनर। तो इसका आंसर है second Selman Waksman. Selman Waksman ने स्ट्रेप्टोमाइसिन की खोज की है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सूक्ष्म प्रवर्धन रोग में मुक्त पौधे किस माध्यम से प्राप्त किए जाते हैं? तो फर्स्ट ऑप्शन है विभज्योतक संवर्धन, सेकंड है पराकोश संवर्धन, थर्ड है भ्रूण संवर्धन और फोर्थ है कोशिका संवर्धन। तो इसका आंसर है फर्स्ट विभज्योतक संवर्धन।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूध में उपस्थित प्रोटीन मुख्य रूप में क्या है? तो फर्स्ट है मायोसिन, सेकंड है एल्ब्यूमिन, थर्ड है केसिन, फोर्थ है कैरोटीन। तो इसका आंसर है केसिन, क्योंकि दूध में जो प्रोटीन होता है वह केसिन होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में केले का सामान्य रोग कौन सा है? तो फर्स्ट ऑप्शन है सिगाटोका, सेकंड है फ्यूजेरियम उक्ठा, थर्ड है बंचेटो और फोर्थ है पनामा उक्ठा। तो इसका आंसर है सेकंड फ्यूजेरियम उक्ठा केले का सामान्य रोग है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित फलों में से किसमें अधिकतम विटामिन ए होता है? तो फर्स्ट ऑप्शन है आम, सेकंड है बेल, थर्ड है संतरा, फोर्थ है केला। तो इसका आंसर है फर्स्ट है आम। आम में सर्वाधिक विटामिन होता है फलों में। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस फसल की खेती के लिए सर्वाधिक पानी की आवश्यकता होती है? तो फर्स्ट है चावल, सेकंड है अरहर, थर्ड है बाजरा और फोर्थ है गन्ना। तो इसका आंसर है गन्ना। गन्ना में सर्वाधिक पानी की आवश्यकता होती है। यदि गन्ना ऑप्शन में नहीं है तो चावल इसका राइट ऑप्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 5.0 नाइट्रोजन और 60% पाचन क्षमता वाले पशु आहार में कितना डीसीपी होता है? तो दोस्तों यह आपको सोल्व करना होगा, अभी मैं सॉल्यूशन बताऊंगा तो अभी टाइम लग जाएगा। तो इसका आंसर है सेकंड 3%। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेजे मेंडल कहाँ के थे? फर्स्ट ऑप्शन है इंग्लैंड, सेकंड है ऑस्ट्रिया, थर्ड है ऑस्ट्रेलिया, फोर्थ है जर्मनी। तो इसका आंसर है ऑस्ट्रिया। जेजे मेंडल ऑस्ट्रिया के निवासी थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, सबसे प्रभावी खरपतवार नियंत्रण उपचार कौन सा है? फर्स्ट ऑप्शन है यांत्रिक, सेकंड है रासायनिक, थर्ड है कर्षण, फोर्थ है समेकित खरपतवार प्रबंधन। तो इसका आंसर है फोर्थ समेकित खरपतवार प्रबंधन सबसे प्रभावी खरपतवार नियंत्रण उपचार है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवंश में ब्लैक क्वार्टर रोग किसके कारण होता है? फर्स्ट ऑप्शन है विषाणु, सेकंड है कवक, थर्ड है जीवाणु, फोर्थ है परजीवी। तो इसका आंसर है जीवाणु। गोवंश में ब्लैक क्वार्टर रोग जीवाणु से होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में हरित क्रांति का जनक किसे माना जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है जीएस खुश, सेकंड है एम एस स्वामीनाथन, थर्ड है बीपी पॉल, फोर्थ है एम वी राव। तो इसका आंसर है सेकंड एम एस स्वामीनाथन को भारत में हरित क्रांति का जनक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बेल में एकत्र किए गए वीर्य को कितने समय तक संरक्षित किया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है एक सप्ताह, सेकंड है एक महीना, थर्ड है एक वर्ष, फोर्थ है एक वर्ष से अधिक। तो इसका आंसर है एक वर्ष। एक वर्ष तक बेल के वीर्य को एकत्रित करके संरक्षित रखा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजाई से चावल उगाने हेतु उपयुक्त शाकनाशी कौन सा है? मतलब जो शाकनाशी है वह कौन सा है यह बताना है। तो इसमें फर्स्ट ऑप्शन है टू फोर डी, सेकंड है ब्यूटाक्लोर, थर्ड है प्रेटिलाक्लोर और फोर्थ है बिस्पायरिक। तो इसका आंसर है ब्यूटाक्लोर। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस फसल में लवणता के प्रति अधिकतम सहिष्णुता होती है? फर्स्ट ऑप्शन है चावल, सेकंड है गेहूं, थर्ड है चुकंदर, फोर्थ है सरसों। तो इसका आंसर है चुकंदर। चुकंदर में सबसे ज़्यादा लवणता प्रतिरोधी क्षमता होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी शर्करा अविघटनकारी है? तो फर्स्ट ऑप्शन है सुक्रोज, सेकंड है माल्टोज, थर्ड है ग्लूकोज, फोर्थ है गैलेक्टोज। तो इसका आंसर है ग्लूकोज। ग्लूकोज शर्करा अविघटनकारी है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित फलों में से किसे फलों का राजा कहा जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है सेब, सेकंड है अमरूद, थर्ड है नींबूवंश, फोर्थ है आम। तो इसका आंसर है आम। आम को फलों का राजा कहा जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हेट्रोसिस क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है उत्परिवर्तन का प्रवेश, सेकंड है सहज उत्परिवर्तन की उपस्थिति, थर्ड है पितरों की अपेक्षा उत्तम एफ वन का उत्पादन, फोर्थ है दो या दो से अधिक लक्षणों का मिश्रण। तो इसका आंसर है थर्ड, पितरों की अपेक्षा उत्तम एफ वन का उत्पादन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सिंचाई का प्रमुख स्रोत क्या है? फर्स्ट ऑप्शन है नहरें, सेकंड है तालाब, थर्ड है कुआं और नलकूप, फोर्थ है नदियाँ। तो इसका आंसर है फर्स्ट नहरें। भारत में सिंचाई का प्रमुख स्रोत नहरें हैं। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस समूह की मछलियों को भारत में सबसे अधिक पाला जाता है? फर्स्ट है कैटफिश, सेकंड है कार्प, थर्ड है झींगा, फोर्थ है सजावटी। तो इसका आंसर है फर्स्ट कैटफिश। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, International Crop Research Institute for Semi Arid and Tropics is located at. तो इसका फर्स्ट ऑप्शन है न्यू दिल्ली, सेकंड है बेंगलुरु, थर्ड है कोयम्बटूर, फोर्थ है हैदराबाद। तो इसका आंसर है हैदराबाद। हैदराबाद में यह रिसर्च इंस्टीट्यूट स्थित है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्य भारत की काली मध्य भारत की काली मिट्टी किसकी खेती के लिए उपयुक्त है? फर्स्ट ऑप्शन है आलू, सेकंड है मूंगफली, थर्ड है कपास, फोर्थ है अदरक। तो इसका आंसर है कपास। कपास के लिए उपयुक्त है मध्य भारत की काली मिट्टी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किसे गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है सनई, सेकंड है कपास, थर्ड है जूट, फोर्थ है अलसी। तो इसका आंसर है जूट। जूट को गोल्डन फाइबर के रूप में जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस राज्य में जलीय कृषि का सर्वाधिक उत्पादन होता है? फर्स्ट ऑप्शन है केरल, सेकंड है तमिलनाडु, थर्ड है पश्चिम बंगाल, फोर्थ है आंध्र प्रदेश। तो इसका आंसर है फोर्थ आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा जीव कार्बनिक पदार्थ के अपघटन के लिए सबसे उत्तम है? तो फर्स्ट ऑप्शन है क्लोस्ट्रीडियम, सेकंड है ट्राइकोडर्मा, थर्ड है राइजोबियम, फोर्थ है फ्रैंकिया। तो इसका आंसर है राइजोबियम। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से भारत की कौन सी नस्ल उच्च उत्पादक है? फर्स्ट ऑप्शन है मुर्रा, सेकंड है लाल सिंधी, थर्ड थारपारकर, फोर्थ है जर्सी। तो इसका आंसर है फर्स्ट मुर्रा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्या डालकर मिट्टी की संरचना में सुधार किया जा सकता है? फर्स्ट ऑप्शन है रासायनिक उर्वरक, सेकंड है जिप्सम, थर्ड है चूना, फोर्थ है जैविक खाद। तो इसका आंसर है फोर्थ जैविक खाद। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर किस कुल का है? फर्स्ट ऑप्शन है लेग्यूमिनेसी, सेकंड है कुर्सीफेरी, थर्ड है सोलेनेसी, फोर्थ है कुकुरबिटेसी। तो इसका आंसर है थर्ड सोलेनेसी। टमाटर सोलेनेसी कुल का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, rose is commercially propagated by. तो फर्स्ट ऑप्शन है एयर लेयरिंग, सेकंड है इनार्चिंग, थर्ड है टी बडिंग, फोर्थ है क्लेफ्ट ग्राफ्टिंग। तो इसका आंसर है थर्ड टी बडिंग। रोज जो है वो टी बडिंग से उगाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अच्छी गुणवत्ता वाले साइलेज का पीएच मान कितना होता है? फर्स्ट ऑप्शन है 3.7 से 4.2, सेकंड ऑप्शन है 4.2 से 4.9, थर्ड ऑप्शन है 5.5 से 6.0 और फोर्थ ऑप्शन है 6.0 से 6.5। तो इसका आंसर है थर्ड 5.5 से 6.0 साइलेज का पीएच होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टेट्राजोलियम परीक्षण किसके लिए किया जाता है? फर्स्ट ऑप्शन है बीज अंकुरण, सेकंड है बीज ओज, थर्ड बीज जीवन क्षमता, फोर्थ बीज सुषुप्तावस्था। तो इसका आंसर है फर्स्ट बीज अंकुरण। टेट्राजोलियम परीक्षण बीज अंकुरण के लिए किया जाता है।
तो दोस्तों ये थे ICAR Exam से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। और यदि आपका कोई डाउट या कोई क्वेश्चन हो तो आप कमेंट भी कर सकते हो और आप हमें इंस्टाग्राम पर डायरेक्ट मैसेज करके भी पूछ सकते हो, वहाँ पर मैं आपको रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करूँगा। और यदि आप हमारे WhatsApp Group ज्वाइन करना चाहते हो तो लिंक डिस्क्रिप्शन में, वहाँ जाकर आप WhatsApp Group ज्वाइन कर सकते हो। आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, thank you.